क्या आप जानते हैं कि आधुनिक वाइपर तकनीक, जिसे हम सभी मानते हैं, वो एक आदमी के Flash of genius के कारण पैदा हुई थी? इस कुशल wiper technology का आविष्कार करने वाले Professor Robert Kearns ने इंसान की आँख से प्रेरणा ली। उनके पहले की wiper technology काफी खराब थी और इससे driver को देखने में दिक्कत होती थी। Mr. Kearns की wiper technology इतनी original और शानदार थी कि Ford Company ने इसे चुराने की कोशिश की। आइए उनके शानदार आविष्कार की बारीकियों के बारे में जानें। सबसे पहले हमें उन गलतियों को समझना चाहिए जो Professor Kearns से पहले के इंजीनियरों ने अपनी wiper technology को बनाते समय की थी। आप देख सकते हैं कि wiper blade four bar linkage mechanism की मदद से एक ऑसिलेटिंग मोशन प्राप्त करते हैं। एक डीसी मोटर एक वॉर्म को चलाती है। यहाँ वॉर्म गियर असेंबली का इस्तेमाल टॉर्क मल्टीप्लिकेशन के लिए किया जाता है। ये मैकेनिज्म वाइपर को लगातार मूवमेंट देता है, लेकिन ये लगातार चलने वाले वाइपर से देखने में रुकावट आ सकती है। हल्की बारिश के दौरान भी लगातार चलने वाले वाइपर्स आपकी दृष्टि पर बहुत असर करेंगे। यहीं पर Mr. Robert Kearns का टैलेंट काम आया, जिन्होंने इंटरमिटेंट वाइपिंग का विचार पेश किया। उन्होंने देखा कि इंसान अपनी पलकें झपकाते हैं, लेकिन इस झपकने से कभी भी उनकी दृष्टि में बाधा नहीं आती है। हम अपने पलकों के झपकने के प्रति अनजान हैं और उसकी वजह यह है कि ये रुक रुक कर होता है। हमारी आँखें हर पलक झपकने के बाद लॉन्ग रेस्ट करती हैं और एंड पर इसी लॉन्ग रेस्ट की वजह से जब हम पलकें झपकाते हैं तो हमें देखने में कोई रुकावट नहीं होती है। ड्राइविंग के संदर्भ में अगर हम हर एक वाइप साइकिल के बाद एक निश्चित समय के लिए वाइपर ब्लेड को रोकते हैं तो ये driver की दृष्टि में रुकावट को कम करता है। ये आहा वाला मोमेंट Professor Kearns का Flash of genius था। जैसा कि दिखाया गया है, हम एक कैम अरेंजमेंट का इस्तेमाल करके इस इंटरमिटेंट वाइपर डिजाइन को हासिल कर सकते हैं। मोटर के आउटपुट को एक कैम से जोड़ा जा सकता है, जो वाइपर को सिर्फ थोड़े समय के लिए हिलाएगा और विंडशील्ड के निचले भाग में ड्वेल पीरियड यानी कुछ समय के लिए ठहरने के लिए रुकेगा। हुर्रे, हमने इंटरमिटेंट वाइपिंग हासिल कर ली या नहीं की? क्या आपको इस डिजाइन में समस्या दिखाई दे रही है? मुद्दा यह है कि wiper technology का ड्वेल टाइम या रेस्ट टाइम बारिश की मात्रा के आधार पर अलग होना चाहिए। कम बारिश की स्थिति में आपको लंबे ड्वेल टाइम की जरूरत होगी।
जबकि भारी बारिश की स्थिति में ज़ाहिर सी बात है कि छोटे ड्वेल टाइम की ज़रूरत होगी। सिर्फ़ मैकेनिकल अरेंजमेंट का इस्तेमाल करके ड्वेल टाइम को बदलना प्रैक्टिकल नहीं है। वास्तव में Professor Kearns इतने स्मार्ट थे कि उन्होंने मैकेनिकल इंटरमिटेंट वाइपर के मुद्दे को समझा और उन्होंने इस डिज़ाइन को आजमाया तक नहीं। अलग अलग ड्वेल टाइम के वाइपर डिज़ाइन को पाने के लिए सोल्यूशन सिर्फ़ मैकेनिकल नहीं हो सकता है, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स भी शामिल होना चाहिए। ये एहसास कर्न्स का दूसरा Flash of genius था। इस उद्देश्य के लिए उन्होंने इन सभी फीचर्स के साथ एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट डेवलप्ड किया। सर्किट को समझने के लिए आइए ट्रांजिस्टर्स के बारे में कुछ बेसिक जानकारी के बारे में जानें। ट्रांजिस्टर तब चालू होता है जब उसका बेस फॉरवर्ड बायस्ड होता है और रिवर्स बायस्ड होने पर ट्रांजिस्टर बंद हो जाता है। चलिए इसमें एक डबल थ्रो स्विच लगाते हैं, जिससे फॉरवर्ड बायस्ड और रिवर्स बायस्ड स्टेट को स्विच करना आसान हो जाएगा। जब स्विच इस स्टेट में होता है तो बेस फॉरवर्ड बायस्ड होता है और सर्किट चालू होता है। जब स्विच बी स्टेट में होता है तो बेस एक रिवर्स बायस स्टेट में चला जाता है और सर्किट में करंट फ्लो रुक जाता है। आइए इस ट्रांजिस्टर सर्किट का इस्तेमाल वाइपर मोटर को पावर देने के लिए करें। यहाँ वाइपर मैकेनिज्म सीधे मोटर आउटपुट से जुड़ा है। ये स्पष्ट रूप से एक लगातार वाइपिंग है। दिलचस्प बात यह है कि मोटर से जुड़ा एक कैम आसानी से स्विच को ऑपरेट कर सकता है और फिर सर्किट बंद हो जाता है। वाइपर अभी ड्वेल स्टेज में है। हालाँकि ये एक इनफाइनाइट ड्वेल टाइम मैकेनिज्म है। ये सर्किट मोटर को फिर से चालू नहीं कर पाएगा। आइए एक्टिव स्टेज पर वापस जाएँ और इस समस्या को ठीक करने की कोशिश करें। ये सर्किट अभी एक्टिव स्टेज में है। आइए सीन को पॉज करें और सर्किट में कैपेसिटर रेजिस्टर की जोड़ी लगाएँ, जैसा दिखाया गया है। रेजिस्टर में करंट फ्लो होने की दिशा दिखाई जा रही है। इस रेजिस्टेंस के कारण कैपेसिटर के दो टर्मिनल्स के बीच पोटेंशियल डिफरेंस होगा और इससे कैपेसिटर चार्ज होगा, जैसा कि दिखाया गया है। जब कैम स्विच को ऑपरेट करता है तो सर्किट ऑफ़ स्टेट में चला जाता है, जैसा कि हमने पहले देखा है। अब चार्ज किया हुआ कैपेसिटर हीरो की तरह काम करता है। ये डिस्चार्ज करने के लिए तैयार है। पॉइंट बी पर पोटेंशियल हमेशा फिक्स्ड रहता है, हालाँकि पॉइंट ए पर पोटेंशियल डिस्चार्ज के दौरान बदल जाएगा। आइए मान लें कि जब कैपेसिटर पूरी तरह से चार्ज होता है, पॉइंट ए का पोटेंशियल पॉइंट बी से ज़्यादा होता है। ट्रांजिस्टर स्पष्ट रूप से रिवर्स बायस्ड होता है। हालाँकि जैसे ही कैपेसिटर डिस्चार्ज करना शुरू करता है, पॉइंट ए पर वोल्टेज कम हो जाता है। एक समय पर आकर पॉइंट ए पर वोल्टेज पॉइंट बी से कम हो जाता है और ट्रांजिस्टर एक्टिव हो जाता है।
सर्किट के डिस्चार्ज होने के समय से लेकर बेस के एक्टिवेशन तक के समय के बीच की अवधि इस वाइपर का ड्वेल टाइम है। दिलचस्प बात यह है कि हम रेजिस्टेंस वैल्यू को एडजस्ट करके इस ड्वेल टाइम को आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं। ज़्यादा रेजिस्टेंस मतलब ज़्यादा ड्वेल टाइम। इस तरह क्लेवर इलेक्ट्रॉनिक्स का इस्तेमाल करते हुए Professor Kearns ने एक परिवर्तनशील ड्वेल टाइम वाइपर मैकेनिज्म प्राप्त किया। इस आविष्कार का केंद्रीय भाग एक शानदार इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, लेकिन वो एक मैकेनिकल स्विच द्वारा चलता है। बिल्कुल जीनियस, है ना? हालाँकि भारी बारिश के दौरान हमें लगभग ज़ीरो ड्वेल टाइम चाहिए होता है। ज़ीरो रेजिस्टेंस और इस तरह ज़ीरो ड्वेल टाइम हासिल करना प्रैक्टिकल नहीं है। भारी बारिश के दौरान कांच और वाइपर के बीच फ्रिक्शन बहुत कम होता है। आइए देखें कि ये कम फ्रिक्शन हमारे सर्किट को उसके ड्वेल या नॉन एक्टिव स्टेज के दौरान कैसे प्रभावित करता है। सर्किट डिस्कनेक्ट हो गया है, लेकिन वाइपर में अभी भी अच्छा मोमेंटम है। फ्रिक्शन फोर्स कम होने के कारण वे नीचे की ओर मूवमेंट करते रहेंगे। वाइपर के तेज मोमेंटम के कारण वे बाकी मैकेनिज्म के लिए ड्राइविंग फोर्स प्रदान करते हैं और कैम घूमता है। इससे मोटर फिर से एक्टिव हो जाती है। कम शब्दों में कहा जाए तो वाइपर्स का इनर्शिया मैकेनिज्म के ड्वेल पीरियड को स्किप करने में मदद करता है। ये स्पष्ट रूप से एक इंटरमिटेंट मैकेनिज्म से लगातार वाइपिंग का एक क्रूड तरीका है। Professor Kearns के पेटेंट में उन्होंने लगातार वाइपिंग को हासिल करने के लिए और ज़्यादा जटिल सर्किट्स को विस्तार से बताया है। आधुनिक समय के वाइपर्स में वाइपर मोटर चलाने के लिए कैम के बजाय रिलेज होते हैं। माइक्रोकंट्रोलर में टाइमर सर्किट का इस्तेमाल करके ड्वेल टाइम को एक्यूरेटली मापा और बदला जा सकता है। इसके अलावा ये माइक्रोकंट्रोलर विंडशील्ड पर मौजूद मॉइस्चर सेंसर्स या रेन सेंसर्स से इनपुट लेते हैं, ताकि जब भी विंडशील्ड गीली हो तो उसे ऑटोमेटिकली वाइप किया जा सके। इतने शानदार वाइपर डिज़ाइन को बनाने के बाद Professor Kearns के साथ जो हुआ वो दुखद था। उन्हें अपने पेटेंट का उल्लंघन करने के लिए फोर्ड मोटर कंपनी के खिलाफ अदालती लड़ाई में अपनी ज़िंदगी का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा बिताना पड़ा। अंत में उन्होंने कानूनी लड़ाई जीत ली। हमें उम्मीद है कि आप इस बात से प्रेरित होंगे कि छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देने से अद्भुत आविष्कार हो सकते हैं। आपसे अगली बार मिलेंगे।